यहाँ पे एक फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर दिया हुआ है, यानी कि एक क्वाड्रिलेटरल, और एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके एक पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स यहाँ पे पैरेलल हैं। यानी एक बात तो है कि ये एक trapezium है, trapezium है, इतना हमें पता चल गया। अब हमारा काम है कि इस trapezium का area हमको पता करना है कि आखिर इस trapezium ने कितनी जगह यहाँ पे ली है। तो इस चीज़ को हम कैसे सोच सकते हैं, चलिए ये देखते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, एक चीज़ मेरे दिमाग में ये आ रही है कि अगर मैं इस सिक्स सेंटीमीटर वाले साइड को लेकर इसको बेस मानकर यहाँ पे एक रेक्टेंगल बनाऊँ, यानी कि ये हो गया मेरा बेस, और इसको मैं यहाँ ऊपर की तरफ एक्सटेंड कर दूँ और यहाँ पे एक रेक्टेंगल बनाने की कोशिश करूँ जिसका area इस trapezium के area से बड़ा है, ये तो दिख रहा है मुझे, लेकिन इसका area क्या होगा, इस बड़े वाले रेक्टेंगल का क्या area होगा, इस वाले रेक्टेंगल का जो मैंने यहाँ बनाया ऐसा कुछ, ये है सिक्स और ये है थ्री, तो इसका area हो जाएगा सिक्स टाइम्स थ्री यानी कि एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन trapezium का area तो इससे कम है। तो एक और काम यहाँ पे ये कर सकते हैं कि ये जो छोटा वाला साइड है यहाँ पे, ये टू सेंटीमीटर वाला साइड, इसको बेस मान के अगर मैं यहाँ पे एक दूसरा रेक्टेंगल बना दूँ, ये वाला रेक्टेंगल जिसका area इस trapezium के area से कम है, कुछ ऐसा, ये कुछ ऐसा, तो इसका area क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा थ्री, तो इस रेक्टेंगल का area हो जाएगा टू टाइम्स थ्री यानी कि सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। एक बात तो यहाँ से मैं बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूँ कि ये जो trapezium का area है वो इस बड़े वाले रेक्टेंगल और इस छोटे वाले रेक्टेंगल के area के बीच में होगा, क्योंकि अगर मैं आपको बोलूँ कि यहाँ पे एक रेक्टेंगल है जिसका कुछ area है, यहाँ पे एक दूसरा रेक्टेंगल है जिसका भी कुछ area है, और अगर इस trapezium की area की मैं बात करूं तो वो इस दोनों के area का एवरेज होगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि देखिए, अगर मैं इन दोनों का एवरेज area लेता हूं तो वो कैसा दिखेगा पहले वो देखते हैं। अब इन दोनों का एवरेज है तो जाहिर सी बात है कि इस छोटे वाले area से ज़्यादा उसका area होगा, लेकिन इस बड़े वाले area से कम होगा उसका area. इससे ज़्यादा होने का मतलब है कि वो इतना area तो कवर करेगा ही, ये छोटे वाले रेक्टेंगल का जो area है इतना area तो वो कवर कर ही लेगा, लेकिन हम पूरा ये area भी कवर नहीं कर सकते क्योंकि हमको इसके area से कम लेना है। यानी कि अभी तक हमने इतना पोर्शन कवर कर लिया है। अब अगर मुझे इनका एवरेज लेना है, यानी कि मुझे ऐसे area की बात करनी है जो कि इसके और इसके area के ठीक बीचों बीच हो, तो ये जो बचा हुआ area है यहाँ पे, ये वाला area और ये वाला area, यहाँ पे ये दोनों एरियाज बहुत ज़रूरी रोल प्ले करेंगे। वो ऐसे कि अगर मैं इस area का आधा ले लूँ, इसका आधा ले लूँ, ये वाला पोर्शन मैं सिर्फ ले लूँ, तो वो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, और इस पोर्शन का भी मैं आधा ले लूँ, यानी कि ये वाला पार्ट, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे जोड़ देता हूँ। तो ये अगर मैं ऐसे करूँगा तो मुझे मिल जाएगा अपना trapezium, यानी कि सिक्स टाइम्स थ्री इसका area था, टू टाइम्स थ्री इसका area था, इन दोनों का एवरेज यानी कि सिक्स टाइम्स थ्री plus two times three, इन दोनों का एवरेज यानी कि इनका सम डिवाइडेड बाई टू, ये जो चीज़ होगी वो इस trapezium का area हो जाएगी। अब आप इसको ऐसे लिख लें या फिर हम एक काम कर सकते हैं कि यहाँ से हम थ्री कॉमन निकाल लेते हैं। जैसे कि अब हमारे पास आ गया है सिक्स टाइम्स थ्री बड़े वाले रेक्टेंगल का area, टू टाइम्स थ्री छोटे वाले रेक्टेंगल का area जो हमने इस टू सेंटीमीटर के साइड को बेस मान के बनाया था, इसका एवरेज, ये हमारा trapezium का area है, इस पूरे trapezium का area है ये, ये वाला। इसमें से हम थ्री अगर कॉमन निकाल लें तो हमें क्या मिलेगा, थ्री कॉमन आ जाएगा, अंदर बच जाएगा सिक्स प्लस टू और नीचे बाई टू तो है। ये बस इसको पढ़ने का एक नया तरीका है और कुछ नहीं। तो यहाँ पे इसका मतलब हुआ कि थ्री को हमने मल्टीप्लाई किया है सिक्स प्लस टू से, और सिक्स प्लस टू क्या है, सम ऑफ पैरेलल साइड्स, क्योंकि trapezium में सिर्फ एक ही पेयर पैरेलल होते हैं, तो इन दोनों का जो सम होगा, इन दोनों के साइड का जो सम होगा वो यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसको और थोड़ा सा क्लियरली लिखें तो यह है जाएगा half times sum of parallel sides, यानी कि सिक्स प्लस टू टाइम्स थ्री, जो कि इस trapezium का area हो जाएगा। हाफ सिक्स प्लस टू, ये और ये दोनों पैरेलल साइड्स का सम टाइम्स इसकी हाइट, और इसकी वैल्यू क्या होगी, तो हाफ टाइम्स सिक्स प्लस टू होता है एट टाइम्स थ्री, टू फोर ज़ा एट हो गया और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर इस trapezium का area हो जाएगा, जो कि आप देख भी सकते हैं सिक्स टाइम्स थ्री होता है एटीन सेंटीमीटर स्क्वायर और टू टाइम्स थ्री होता है सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, इनके एग्जैक्ट बीचों बीच लाई कर रहा है। यहाँ पे एक फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर है, यानी कि क्वाड्रिलेटरल, जिसका एक pair of opposite sides parallel है, यानी कि ये एक trapezium है, या ये एक trapezium है, इतना तो हमें देख के पता चल रहा है।